क्या कभी तुमने ऐसा सोचा है, तुम्हारे दिमाग में ऐसा ख्याल आया कि क्यों ना अपने फ्रेंड्स के साथ एक ट्रिप प्लान किया जाए? वो क्या है कि यार दोस्तों के साथ प्लान की गई ट्रिप का ना कुछ मजा ही अलग है। लाइफ में दो एक्सपीरियंसेस हर एक के बहुत ही खूबसूरत होते हैं। एक तो आपके स्कूल की पिकनिक या फिर स्कूल ट्रिप का एक्सपीरियंस, और दूसरा एक्सपीरियंस जब अपने फ्रेंड्स के साथ कहीं घूमने जाओ। कितने बच्चे मेरे बात से एग्री करते हो? जल्दी से आ जाओ भाई कमेंट सेक्शन के अंदर, because मेरे को तुमसे मिलने के लिए यार बड़ा ही बेकरारी हो रही है, यानी बोलते हैं तो यार बड़ा बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं मैं तुम सबका, है ना। तो जल्दी से आ जाओ फटाफट से एक बार प्रेजेंट सेंटेंस लगा दो भाई कमेंट सेक्शन के अंदर हमारे प्यारे प्यारे जुनूनियंस, क्योंकि बच्चे आज मैं चल रहा हूं मेरे फ्रेंड्स यानी आप लोगों के साथ एक ट्रिप पे, है ना। और ये ट्रिप है बच्चों सहारा डेजर्ट और लद्दाख की। तो लद्दाख घूमना वो भी एकदम मस्त रॉयल एनफील्ड बाइक पे अपने फ्रेंड्स के साथ, वो बहुत सारे लोगों का ड्रीम होता है, है ना। और कुछ लोगों का पूरा होता है, कुछ लोग काफी बिजी हो जाते हैं तो उनका पूरा नहीं भी हो पाता है टाइम्स, है कि नहीं। चलिए, लेकिन फिलहाल मजे की बात यह है कि आज हम दोनों ड्रीम्स पूरे करने वाले हैं, यानी हम सहारा भी घूम के आएंगे, एक इंटरनेशनल ट्रिप मारेंगे, और साथ ही साथ बच्चों हम लोग जाएंगे लद्दाख की वादियों में, लद्दाख के पहाड़ों में घूमने के लिए। चलो, तो क्या तुम तैयार हो? Because मैं तैयार हूं, मैं लेके आ चुका हूं भाई अपनी जबरदस्त वाली हायाबुसा, जो कि तुम्हें दिखाई नहीं देगी, लेकिन हम लोग चल लेंगे उसी में, ठीक है। तो क्या हाल चाल तुम सबके? हेलो एवरीवन, welcome back आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म यानी PW पे। और मैं हूं कौन भाई? मैं हूं डॉन। नहीं नहीं, मैं डॉन नहीं हूं यार, मैं हूं आपका अपना फ्रेंड जिसके साथ आप चलने वाले हैं ट्रिप के ऊपर, यानी कि सहारा ट्रिप और साथ ही साथ लद्दाख के ऊपर, राइट। अब आप ये सोचोगे सर यहां पे तो आपने लिखा हुआ है life in the desert और आप बात कर रहे हो ट्रिप की। तो बच्चे जब आप कभी घूमने जाते हो, जब कहीं भी टूर करने जाते हो, तो आप उस जगह के खूबसूरत जगहों को तो देखते ही देखते हो, और साथ ही साथ उस प्लेस के जो लोग हैं, जो उनका लाइफस्टाइल है, जो उनका खाना है, जो जीने का तरीका है, उसको भी कहीं ना कहीं बच्चे आप बहुत ही क्यूरियसली ऑब्जर्व करते हो ना, मतलब ऑब्जर्व करते हो, बहुत सिंपल है, है ना, बहुत ही क्यूरियोसिटी के साथ ऑब्जर्व करते हो। जैसे I am a huge like travelling freak, मतलब मेरे को घूमना बहुत पसंद है, है ना, बड़ा मजा आता है चीजें एक्सप्लोर करने में, चीजों को सी आउट करने में, राइट। तो मेरे को बड़ा मजा आता है लोकल कल्चर्स को एक्सप्लोर करने में, लोकल कुजीन्स को एक्सप्लोर करने में, खाने में, लोगों के बारे में जानने में। और यही प्यारा प्यारा एक्सपीरियंस आज हम मिलके करेंगे जब हम बात करेंगे life in the deserts की। जब आपके दिमाग में शब्द आता है डेजर्ट, तो मेरे ख्याल से कुछ ऐसी इमेज बनती होगी जैसे मेरे पीछे है, है ना, यानी ऊंट चले जा रहे हैं, इधर रेत ही रेत है, सैंड ही सैंड है। तो मैं ये तो नहीं कहूंगा कि आप गलत हो, क्योंकि आपके दिमाग में बनने वाली इमेज बिल्कुल सही है, लेकिन वो पार्शियली सही है। अब आप पूछोगे सर ऐसा क्यों? बच्चे वो इसलिए क्योंकि डेजर्ट सिर्फ गर्म नहीं होते, डेजर्ट वो भी है जो ठंडा है, राइट। डेजर्ट का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि वहां पे रेत होगी, नहीं, डेजर्ट कोई भी ऐसी जगह है जहां पे बारिश बहुत कम होती है, वहां पे पेड़ पौधे बहुत ज्यादा नहीं है, साथ ही साथ वहां पे एनिमल लाइफ भी बहुत ज्यादा नहीं है। ऐसा कोई भी रीजन बच्चे कहलाता है आपका एक डेजर्ट एरिया, ठीक है। बट मतलब कि मजे की बात यह है कि जो डेजर्ट एरिया होता है ना, ये बहुत बड़े एरिया में फैला होता है, काफी लार्ज ह्यूज एरिया में फैला होता है, राइट। तो अगर आप लद्दाख जाएंगे तो लद्दाख में आपको ऐसे ऊंट या ऐसे रेत के पहाड़ नहीं मिलेंगे, लेकिन वहां पे आपको वेजिटेशन नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि वहां इतनी ज्यादा ठंड पड़ती है कि बेचारे हमारे प्लांट्स एनिमल्स के लिए सूटेबल कंडीशंस नहीं है। ड्राई रीजन है, सूखा रीजन है, वहां पे बारिश नहीं होती ज्यादा, स्नोफॉल आपको देखने को मिल सकती है एक्सट्रीम विंटर्स में, लेकिन बारिश आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो एज अ रिजल्ट वो भी हमारा कोल्ड डेजर्ट है, ठंडा रेगिस्तान आप जिसको कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो रेगिस्तान के ऊंटों के साथ चलते हैं हम लोग भी हौले हौले, कहां? सीधे सहारा डेजर्ट में। चलो भैया, शुरू हो चुकी है हमारी आज की desert safari. Let's get started. तो भैया मैंने अपना पेनास्त्र ले लिया है, बिकॉज पेनास्त्र के बिना कोई रिजल्ट, बिना कोई डेजर्ट सफारी नहीं हो सकती। चलिए, तो when you talk about desert, तो डेजर्ट को आप डिफाइन कैसे करेंगे, अपने कॉपी में कैसे डेफिनेशन लिखेंगे? इट्स अ बैरन। बैरन मतलब बंजर, खाली, जहां पे आप कोई खेती बाड़ी नहीं कर रहे, जहां पे कोई प्लांट्स नहीं उग रहे, एकदम अनप्रोडक्टिव जमीन, that is called as a barren land, right. So desert is a barren landscape जहां पे बहुत कम प्रेसिपिटेशन, यानी कि आप मान लीजिए रेनफॉल होता है, very less rainfall occurs and consequently जो लिविंग कंडीशंस हैं that are not good for plant and animal life, right? Living conditions not good for plant and animal life, ठीक है। Now we can classify desert, हम डेजर्ट को दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, hot desert and cold desert, ठीक है। तो हॉट में हम बात करेंगे बच्चों आज सहारा डेजर्ट की, जो कि अफ्रीका में पड़ता है, और कोल्ड में हम बात करेंगे हमारे लद्दाख की, राइट। चलिए, extreme temperatures combined with little rainfall make desert life very difficult for people, plants and animals. Temperatures क्या होते हैं बच्चे? दोपहर में इतना ज्यादा हीट हो जाएगा, इतना गर्मी हो जाएगा कि अनबेरेबल होगा, और रात के टाइम उतनी ज्यादा ठंड हो जाएगी, बिकॉज जो सैंड है ना बच्चे, रेत है आपकी, वो जल्दी कूल डाउन करती है, it cools down faster. That is why जो आपके डेजर्ट एरियाज होते हैं वो दिन में तो बहुत गर्म होते हैं, क्योंकि रेत गर्म भी जल्दी होती है और ठंडी भी जल्दी होती है, बट रात के टाइम पे जो सेम रेत है, जो सेम सैंड है, it cools down very much faster. As a result जो आसपास के टेम्परेचर्स हैं बच्चों वो काफी कम हो जाते हैं, यानी बिलो जीरो भी आपको देखने को मिल सकता है। That is how it happens. चलिए, तो एक बार सहारा की लोकेशन देखते हैं। चलने से पहले बहुत जरूरी है कि गूगल मैप चेक कर लिया जाए ताकि पता चले कि भैया कब पहुंचने वाले हैं, है ना। तो देखिए सहारा डेजर्ट पता है आपका अफ्रीका में करीब 10-11 कंट्रीज को कवर करता है। आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पे Mauritania, then we have Algeria, Libya, Egypt, Sudan, Chad, Niger और Mali, right. So this particular section is called as the Sahara desert, ठीक है। तो तीन बड़े बड़े डेजर्ट्स हैं दुनिया के अंदर, एक कलाहारी है, एक अटाकामा है और एक आपका सहारा है, राइट। तो आपको येलो में जो दिख रहा है बच्चे, this is your desert region, मतलब this is your basically desert वाला एरिया। चलिए आगे बात करें, चलो। So Sahara is the world's largest desert, दुनिया का सबसे बड़ा जो रेगिस्तान है वो है आपका सहारा डेजर्ट। इसका एरिया कितना है? That is 8.54 million square kilometres, right. So area is 8.54 million square kilometres, right. चलिए, सहारा डेजर्ट 11 कंट्रीज को टच करता है। कौन कौन सी 11 कंट्रीज हैं? Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia और वेस्टर्न सहारा। तो इतने कंट्रीज को भाई जो है आपका सहारा डेजर्ट टच करता है, कवर करता है। बहुत सारे कंट्रीज हैं, 10-11 कंट्रीज है। कौन कौन से हैं बेटा? Algeria, Chad, Egypt, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan, Tunisia और वेस्टर्न सहारा। सहारा डेजर्ट के अंदर देर आर प्लेन एरियाज, ठीक है, मतलब पथरीले प्लेन्स हैं और काफी हाइट वाले प्लाट्यूज हैं। कुछ कुछ जगह तो इन प्लाट्यूज का जो बच्चे हाइट है वो करीब 2500 मीटर तक जा सकता है, है ना। 2500 मीटर यानी आपको पहाड़ जैसा फील होना शुरू हो जाएगा। तो भाई किस तरीके के लैंडफॉर्म्स है इस डेजर्ट में? कुछ तो आपके ऐसे पथरीले प्लेन एरियाज हैं, ग्रेवल प्लेन्स हैं, और कुछ जगह पे आपको प्लाट्यू रीजन्स मिलेंगे, यानी पहाड़ जैसे स्ट्रक्चर्स आपको मिलेंगे, राइट, जिसका एलिवेशन मैक्सिमम 2500 मीटर्स तक भी जा सकता है एट सम प्लेसेस, राइट। चलिए, तो कुछ इस तरीके के दिखता है आपका सहारा डेजर्ट। सहारा डेजर्ट का जो क्लाइमेट है बेटा बहुत एक्सट्रीम है। उसका बहुत सिंपल सा रीजन अगर आप देखोगे तो जो अफ्रीका का जो ये सहारा वाला एरिया है, but that's very by near by to equator वाला एरिया, जहां पे जो सन की रेज है बहुत डायरेक्ट है और बहुत इंटेंस है, ठीक है। दूसरी चीज यहाँ पे पेड़ पौधे नहीं है तो बारिश होने के चांसेस भी बहुत ही रेयर है, ठीक है, अरे बहुत ही कम, बहुत ही कम बारिश होती है। तो ऐसे केसेस में जहां पे मिट्टी ही मिट्टी है, जब सूरज की रोशनी उस पर पड़ेगी तो मिट्टी बच्चे बहुत तेजी से गर्म होती है, it becomes very much hot, you know, बहुत तेजी से मिट्टी गर्म होती है। एंड एज अ रिजल्ट जो आसपास के एरियाज है ना बच्चे, वो भी काफी ज्यादा हीटेड हो जाते हैं गर्मी के चलते, right. So it is very extreme, scorching hot and dry. Short rainy season होता है, स्काई जनरली आपकी क्लाउडलेस है, यानी स्काई में आपको बादल नहीं देखेंगे, ठीक है, आपको क्लियर स्काईज देखने को मिलेंगे।
मॉइस्चर यहाँ पे जितना देर में कलेक्ट होता है इतना जल्दी इवापोरेट होता है। बहुत सिंपल सी बात है बच्चों, अगर आप एक बॉल में आपने पानी लिया और उस पानी के नीचे का जो टेम्प उसको एक गैस स्टोव पे रखा और गैस स्टोव की फ्लेम को बिल्कुल फुल हाई पे कर दिया, यानी टेम्परेचर बहुत तेजी से बढ़ रहा है ना, तो पानी भी क्या होगा, बहुत तेजी तेजी स्टीम बनना स्टार्ट होगा, इवापोरेट होना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत नॉर्मल सी बात है, है कि नहीं भाई? भाई इवापोरेट होना स्टार्ट होगा, पानी ऊपर उड़ना स्टार्ट करेगा, स्टीम बनना स्टार्ट कर जाएगा पानी के अंदर, है कि नहीं? बहुत तेजी से गर्म हो रहा है। तो जब इतने ज्यादा हीटेड टेम्परेचर्स हैं तो यहाँ पे जो मॉइस्चर है या जो प्रेसिपिटेशन है जितना हो नहीं पाता उतनी जल्दी इवापोरेशन होता है यहाँ पे, राइट। तो that much high it is. Temperature करीब करीब दिन में कभी कभी 50 डिग्री सेल्सियस भी जा सकता है और इसके चलते क्या होगा, 50 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर जाएगा तो आसपास के जो एरियाज है ना बेटा वो बहुत जल्दी हीटअप होंगे, बहुत जल्दी गर्म होंगे। एज ए रिजल्ट गर्मी बहुत इंटेंस होती है, तो आप दोपहर में तो यहाँ नहीं चल पाओगे, राइट। एंड रात में बच्चे करीब जीरो डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर जाता है और कई बार तो उसके बिलो भी चला जाता है। जैसे जैसलमेर वगैरह अगर भारत में बात करें, इंडिया के थार डेजर्ट की बात करें, तो जैसलमेर में गर्मियों के टाइम पे दोपहर का टेम्परेचर 50 डिग्री टच करता है। इवन विंटर्स में भी दोपहर में वहां बहुत गर्मी होती है और रात में अगर आप चले जाओगे तो हो सकता है माइनस वन माइनस टू टेम्परेचर चला जाए, यानी इतना ठंडा हो जाएगा ऑल ऑफ अ सडन एकदम से, राइट। तो भाई इतनी सारे वेरिएशंस आपको देखने को मिलते हैं when we talk about the desert areas. Sahara में जो वेजिटेशन है, अगर हम बात करें किस प्रकार के पेड़ पौधे सहारा डेजर्ट में ग्रो करते हैं, तो we have some basic ones. Cactus हो गया आपका, डेट पाम्स हो गए। पाम का पेड़ पता है ना कैसा होता है बच्चों, ऐसे करके होता है, एकदम खतरनाक सा, ऐसे करके उसमें पत्तियां होती हैं बड़ी बड़ी सी, मैं बना नहीं पा रहा हूं एग्जैक्टली, ऐसे करके होते हैं बड़े बड़े पाम के पेड़, है ना, लंबी पत्ती वाले आपने देखे होंगे बच्चों, इस टाइप के पेड़ होते हैं पाम के, जैसे ये लगा हुआ है यहाँ पे, इस टाइप का पेड़ है, राइट। तो something like this types of trees are there. एशाशियाज होते हैं जिनकी रूट्स जो है, जिनकी जड़ें जो है जमीन में बहुत अंदर तक जाती हैं पानी की तलाश में, पानी के सर्च में, so they are also very much common. कुछ जगहों पे आपको ओएसिस मिल जाएंगे। ओएसिस क्या होते हैं बेटा? ओएसिस जनरली मैं बताता हूं फॉर्म कैसे होते हैं भाई। जब एयर चलती है ना, जब हवा चलती है, जब एयर बहुत तेज चलती है तो ये क्या करती है, it blows away the sand. ये क्या करेगी, सैंड को उड़ा ले जाएगी। बहुत सिंपल सी बात है, हवा में बहुत पावर है भाई, बहुत शक्ति है हवा के अंदर, है ना। तो ये क्या करेगी, सैंड को उड़ा ले जाएगी। तो एक पर्टिकुलर जगह से अगर सैंड बहुत सारी ज्यादा क्वांटिटी में ये उड़ा के चली गई, ये उड़ा के ले गई, ठीक है, तो ऐसे केसेस में क्या होने वाला है बच्चों, जो नीचे अंडरग्राउंड जमीन के नीचे का जो पानी है वो थोड़ा सा ऊपर आना स्टार्ट हो जाता है और वहां पे फॉर्म होता है आपका ओएसिस, ठीक है। तो एकदम बंजर डेजर्ट के अंदर जो पानी का सोर्स जहां पे आपको मिले वो कहलाता है ओएसिस। तो लोग जनरली क्या करते हैं, जो डेट पाम, जो पाम का पेड़ होता है ना, उसको इसके आसपास लगा दिया जाता है, क्योंकि पाम का पेड़ क्या करता है, मजबूती से सॉइल को पकड़ के रखता है, जिससे सॉइल इस ओएसिस को ड्राई अप ना कर पाए, खराब ना कर पाए, ठीक है। यानी जो मिट्टी है वो ओएसिस को खराब ना कर पाए। तो भाई सिंपल सी बात है, आपको कुछ एरियाज में ओएसिस देखने को मिलेगा। ओएसिस फर्टाइल एरियाज हैं जिसके आसपास थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर पॉसिबल है, थोड़ी बहुत खेती बाड़ी पॉसिबल है। तो ये अंडरग्राउंड पानी जब नीचे से ऊपर की तरफ आता है, जब हवा आपकी बहुत सारी सैंड को उड़ा के ले जाए और उस एरिया में थोड़ा सा गड्ढा सा क्रिएट हो जाए, डिप्रेशन क्रिएट हो जाए, फिर चांस होता है कि अंडरग्राउंड पानी जो है ऊपर की सरफेस में आएगा। तो that area is called as oasis, ठीक है। चलें भाई, चलिए। Camels, hyenas, jackals, foxes, scorpions, बहुत सारे वैरायटी के आपको स्नेक्स, लिजर्ड्स, ये कॉमन तरीके के जानवर आपको मिल जाएंगे, ठीक है, जो आपको जनरली देखने को मिलते हैं। डेजर्ट फॉक्स है, ठीक है। अब क्या है बच्चों कि यहाँ पे क्योंकि बहुत सूटेबल कंडीशंस नहीं है तो प्लांट और एनिमल लाइफ जो है ना बहुत अच्छे तरीके से थ्राइव नहीं कर पाती है। Now let's talk about flora and fauna again. अब जो सहारा डेजर्ट है, यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे लोगों की बात करते हैं, let's talk about the people as well, ठीक है, let's talk about the people as well. Flora and fauna की बात हो गई। सहारा डेजर्ट में बहुत सारे अलग अलग ग्रुप के लोग रहते हैं and most of them are nomadic communities. Nomadic का मतलब होता है जो एक जगह से दूसरे जगह घूमते हैं अपने खाने की तलाश में, एक बेहतर अपॉर्चुनिटी की तलाश में, और साथ ही साथ जो जानवर ये लोग पालते हैं उनके लिए भी खाना पीना अरेंज करने के लिए ये प्लेस टू प्लेस मूव किया करते हैं। तो इनमें दो कम्युनिटीज बड़ी फेमस हैं, एक तो आपकी बेडोइन कम्युनिटी है और दूसरी कम्युनिटी है बच्चों आपकी, ठीक है। सो लेट्स टॉक अबाउट, अभी इसको हम बात करेंगे एकदम अच्छे तरीके से, मजेदार तरीके से, ठीक है। चलिए, so among them are the Bedouins and the Tuaregs. तो हम लोग लिख लेते हैं कौन कौन सी नोमैडिक कम्युनिटीज मेजर हैं। ओके, थोड़ा सुंदर लिख लेता हूँ क्योंकि बहुत ही मजेदार नहीं लिखा मैंने, है ना। वो तो तुम्हें पता है कि सर की हैंडराइटिंग जो है हैलोवीन जैसी है बिल्कुल, है ना, एकदम खतरनाक भूत जैसी है, है ना, तो पता है ना ये चीज। हाँ, तो ये है भाई, पहले लिख लेते हैं बेडोइंस, ठीक है, एंड सेकेंड हमारे तुआरेग्स, राइट। तो ये दो मेजर आपकी नोमैडिक कम्युनिटीज हैं। ये लोग क्या करते हैं बच्चे, गाय, तो होती नहीं उधर, क्योंकि गाय को चाहिए बहुत मस्त वाला चारा। जिनके पास गोट्स होती हैं, बकरियां होती हैं, शीप होती हैं, कैमल्स होते हैं, हॉर्सेस होते हैं, तो इनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं बच्चे, मिल्क हो गया, कई बार के वूल हो गया, जैसे शीप का जो वूल होता है ना, बहुत सिंपल सी बात है, है ना, शीप के वूल से वुलन क्लॉथ्स बनते हैं, तो इसका ये लोग ट्रेडिंग करते हैं, इसको बेच करके पैसे ऐसे कमाते हैं। बहुत बार इनके स्किन से ये लोग, जैसे कैमल से लेदर बनता है बेल्ट्स के लिए, स्लीपर्स के लिए, वाटर बॉटल्स बनते हैं। इनके बालों को यूज करके मैट्स बनाते हैं, कारपेट बनाते हैं, कपड़े बनाते हैं, ब्लैंकेट बनाते हैं। बहुत हैवी हैवी इस टाइप के रोब्स ये लोग पहनते हैं बच्चे, बड़े बड़े, मतलब रोब समझ रहे हो आप, कभी देखना जब डेजर्ट एरियाज में लोग होते हैं ना, वो बड़े लंबे लंबे कपड़े पहनते हैं, फ्लोइंग कपड़े पहनते हैं, क्यों? जिससे वो अपने आप को धूल, डस्ट, स्टॉर्म इन सबसे बचा सकें, राइट। क्योंकि नहीं पहनेंगे तो भैया डस्ट स्टॉर्म से कैसे बचेंगे। तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो भाई ये लोग क्या करते हैं, जानवरों को पालते हैं और उन्हीं के प्रोडक्ट्स को बेच करके अपना जिंदगी चलाते हैं। कैमल का जो लेदर है बच्चे थोड़ा एक्सपेंसिव आता है, आपको पता होना चाहिए। कैमल स्किन से बूट्स बनते हैं, जूते बनते हैं, और साथ ही साथ कैमल स्किन से जूते बनते हैं, जैकेट्स बनती हैं, कैमल लेदर की बहुत सारी चीजें बनती हैं। हालांकि it's not good to kill camels for your their skin, but that is how the market works, right, जो कि बिल्कुल अनएथिकल है, कहीं ना कहीं गलत भी है, लेकिन भाई इनका डिपेंडेंस अपने लाइफ स्टॉक के ऊपर है, अपने भेड़ बकरियों के ऊपर है, जिनके थ्रू ये सारी चीजें सर्वाइव कर पाते हैं, राइट। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों। तो ये तुमने पढ़ लिया भाई, let's move further. Oasis in the Sahara Desert and Nile Valley in Egypt supports settled population. अब आप देख सकते हो बच्चे कुछ ऐसा दिखता है ओएसिस, आउट ऑफ नोवेयर पूरे रागिस्तान, रेगिस्तान के अंदर एक छोटा सा पानी का सोर्स है और इसी के आसपास लोगों के कुछ घर भी बसे हुए हैं, लोग खेती बाड़ी भी कर रहे हैं, लोग एग्रीकल्चर भी कर रहे हैं। तो इस प्रकार के स्ट्रक्चर को, इस टाइप के स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं ओएसिस, ठीक है। It supports settled populations. Since यहाँ पे पानी अवेलेबल है तो लोग यहाँ पे डेट पाम्स उगाते हैं, खजूर वगैरह का पेड़ लगाते हैं। खजूर खाते हो बहुत टेस्टी होता है, खजूर बहुत एनर्जेटिक भी होता है, तो खजूर वगैरह का पेड़ जो है ना बच्चे आपको ओएसिस के आसपास ग्रो करते हुए दिख जाएंगे, राइट। बहुत सारे क्रॉप्स हैं जैसे राइस हो गया, वीट हो गया, बार्ले हो गया, मोटा अनाज है, बीन्स हो गए, तो ये भी भाई यहाँ पे ये लोग उगाते हैं। तो ये ओएसिस के आसपास आपको थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर देखने को मिल जाएगा बिकॉज पानी की अवेलेबिलिटी है, सॉइल कंपैरेटिवली थोड़ी सी फर्टाइल होती है, यहाँ पे थोड़ी सी उपजाऊ होती है, राइट। चलिए, इजिप्ट का जो कॉटन है बच्चे वो वर्ल्ड वाइड फेमस है, that is grown in Egypt. Egyptian cotton और इंडियन कॉटन बच्चे दोनों वर्ल्ड वाइड फेमस है क्योंकि दोनों का क्वालिटी सुपीरियर होता है। और मजे की बात यह है कि भारत से ही बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज कॉटन ले जाती हैं और कॉटन ले जाके वहां अपने प्रोडक्ट्स बनाती हैं और हम ही को महंगा बेचती हैं और हम खरीदते भी हैं शौक से। तो इजिप्शियन कॉटन और इंडियन कॉटन बच्चे दोनों बहुत फेमस है फॉर इट्स क्वालिटी, राइट।
The discovery of oil is constantly transforming Sahara desert. अगर हम बात करें नाइजीरिया, लिबिया वगैरह की, तो बच्चों यहाँ पे जब जब से सहारा डेजर्ट में तेल मिला है, ऑयल मिला है, तो धीरे धीरे करके सहारा की इकोनॉमी जो है ना चेंज होती जा रही है। बहुत सारे लोगों ने अभी क्या किया है कि जो अपना नोमैडिक जिंदगी है वो छोड़ करके ऑयल कंपनीज में एज लेबर्स काम करने लगे हैं, एज वर्कर्स काम करने लगे हैं। तो धीरे धीरे जो आपका सहारा का लैंडस्केप है ना बच्चों, ट्रांसफॉर्म होना शुरू हो गया है। यानी बड़े बड़े ऑफिसेस की बिल्डिंग्स थोड़ी धीरे स्टार्टअप होनी स्टार्ट हो गई हैं। तो जो पहले का सहारा आपको दिखता था, उस सहारा में और आज के सहारा में बच्चे कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ चेंजेस आप विटनेस कर सकते हैं, राइट। चलिए, other minerals found in the area include iron, phosphorus, manganese और यूरेनियम। तो बच्चे अगर आपको पता हो यूरेनियम का जो इस्तेमाल है, यूरेनियम का जो यूजेज है वो न्यूक्लियर केसेस में बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है, ठीक है। यानी न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए भी यूरेनियम का यूज किया जाता है। तो it's it's also very good place जहां पे यूरेनियम अवेलेबल है और यूरेनियम का भी कॉस्ट बच्चे काफी ज्यादा हाई है। तो धीरे धीरे आप ये मान सकते हो कि आने वाले टाइम में आपको बहुत सारे चेंजेस ऑब्जर्व करने को मिलने वाले हैं in the Sahara desert region, right. चलिए, so cultural landscape of Sahara is undergoing change. Glass cased offices, buildings, towers, मस्जिदों के पीछे है ना, हाईवेज कंस्ट्रक्ट होना स्टार्ट हो चुके हैं जहां पे पहले सिर्फ ऊंट चला करते थे। So lot of lot of things are changing in Sahara. अभी ट्रक्स जो हैं उन्होंने कैमल्स को रिप्लेस कर दिया है सॉल्ट ट्रेड में। बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जैसे सॉल्ट निकाला जाता है तो अभी ट्रक्स में भर के ले जाया जाता है, पहले कैमल्स पे ले जाया जाता था। टुराग्स जो है बच्चे, जो टुराग आपकी नोमैडिक कम्युनिटी थी, अभी जितने भी टूरिस्ट आते हैं वहां सहारा विजिट करने, उनको एज अ गाइड या लीड करते हैं, सहारा के बारे में बताते हैं। And more and more nomadic people are taking to city life, यानी लोग जो पहले नोमैड्स थे अभी धीरे धीरे करके वो लोग शहर की जिंदगी को अडॉप्ट कर रहे हैं, सेटल्ड लाइफ जीना स्टार्ट कर रहे हैं, अलग अलग ऑफिसेज में एम्प्लॉय हो रहे हैं, अलग अलग फैक्ट्रीज में काम कर रहे हैं, जिससे थोड़ा सा बेहतर जीवन भी वो बिता सके, राइट। और कहीं ना कहीं ठीक भी है बच्चों, क्योंकि नोमैडिक जिंदगी में उनका लाइफ का कुछ लाइक स्पेसिफिकल चीजें नहीं थी, लाइक it's very very simple, जब तक सामान मिल रहा है बहुत अच्छी बात है, जिस दिन नहीं मिल रहा, स्कैरसिटी है, कमी हो गई, उनके लिए सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो अभी इनका जो लैंडस्केप, अभी जो उनकी लाइफ है, जो जिंदगी है, वो धीरे धीरे चेंज होना स्टार्ट हो रही है, राइट। चलिए, तो एक खूबसूरत सा, एक मजेदार कह सकता हूं मैं आपको फैक्ट बताऊंगा और इन फैक्ट से जुड़े हुए कुछ सवाल मैं आपसे पूछूंगा जिसका आंसर आपको कहां करना है, आपके अपने प्यारे प्यारे कमेंट सेक्शन के ऊपर, ठीक है। तो अगर आप जानते हैं तो बच्चों अल अजीजिया एक सहारा डेजर्ट के अंदर जगह है, साउथ ऑफ त्रिपोली लिबिया, जिसका हाईएस्ट टेम्परेचर 1922 में गया था 57.7 degree Celsius. Can you imagine बच्चों, कैन यू इमेजिन अल अजीजिया का, Al Azizia that's a place in Sahara, इसका हाईएस्ट रिकॉर्डेड टेम्परेचर 1922 में गया है 57.7 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। साइंटिस्ट को स्केलेटन्स मिले हैं मछलियों के, कहां पे? डेजर्ट रीजन के अंदर, सहारा डेजर्ट रीजन के अंदर। और आपको पता है बच्चों, सहारा हमेशा से एक डेजर्ट नहीं था, क्लाइमेट चेंज की वजह से यहाँ पे डेजर्टिफिकेशन बढ़ा है और इसका बहुत खूबसूरत से एग्जाम्पल है यहाँ पे, ठीक है। तो आप ये जान के हैरानी होगी कि बच्चे सहारा में भी कभी नदियां वगैरह हुआ करती थी, ऐसे पुराने आ, कह सकते हो आप साइंटिस्ट को बहुत सारे प्रूफ्स मिले हैं। And over the period of time climate change के चलते जो है यहाँ पे डेजर्ट एरियाज क्रिएट हुए हैं। डेजर्टिफिकेशन की हम बात कर रहे थे, राइट, डिप्रेशन। तो मैंने आपको बताया ना ओएसिस कैसे बनता है, जब कभी भी विंड बहुत पावरफुल तरीके से काफी सारी सैंड को उड़ा के ले जाती है तो वहां पे गड्ढा क्रिएट हो जाएगा, खाली स्पेस क्रिएट हो जाएगा, उसको हम कहते हैं डिप्रेशन। और जब इस अंडरग्राउंड पानी, जब अंडरग्राउंड जमीन के नीचे का जब पानी जब उस पर्टिकुलर गड्ढे को फिल कर देता है तो वो बन जाता है आपका ओएसिस, ठीक है। That is what is called as oasis. तो यहाँ पे आपको बहुत सारे खजूर वजूर के पेड़ मिलेंगे। कभी कभी ओएसिस जो है बहुत बड़ा भी हो सकता है, जैसे तफिलात ओएसिस है मोरक्को के अंदर। तफिलात ओएसिस का जो बच्चे एरिया है that is 13,000 square kilometre. तो कभी मोरक्को अगर आप विजिट करते हैं, घूमने जाते हैं, तो तफिलात ओएसिस घूम के आइएगा, बहुत बड़ा ओएसिस है बच्चे, 13,000 स्क्वायर किलोमीटर का ओएसिस है, राइट। तो ये काफी बेनिफिशियल है for agriculture and other purposes, right. चलिए अब मेरा सवाल आपसे ये है, इससे पहले मैं लद्दाख की कहानी स्टार्ट करूं, मेरा सवाल ये है कि which place in Sahara desert recorded a temperature of 57.7 degree Celsius in 1922? 1922 में सहारा डेजर्ट में वो कौन सी जगह थी जिसका टेम्परेचर 57.7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था? आपके पास हैं पूरे 10 सेकेंड और आपका समय शुरू होता है अब। 3 2 1, नाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बच्चों, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही अमेजिंग, ओके नाइस, गुड। तो करेक्ट आंसर is अल अजीजिया। बहुत बढ़िया आंसर दिया भाई आप लोगों ने, बहुत ही अमेजिंग आंसर दिया है अल अजीजिया, क्या बात है भाई, बिल्कुल वल्लाह हबीबी, बहुत बढ़िया हबीबी, तुम्हारा आंसर बढ़िया होती है ना, तो बढ़िया होती भाई। मेरे को अरेबिक नहीं आती है, बट मेरे को अरेबिक में एक वर्ड आता है दैट शुक्रान, that means thank you, and and हबीबी मींस लव्ड वन, ठीक है। तो अगर किसी को आती तो प्लीज मुझे बता देना if I am correct और नॉट, राइट। तो इतना ही मैंने सीखा है, ठीक। चलो आगे बात करते हैं बच्चे लद्दाख की। अब लद्दाख क्या एक ठंडा ठंडा इलाका है, है ना, भारत का एक बहुत खूबसूरत पार्ट है, अभी फिलहाल एक यूनियन टेरिटरी है। और मजेदार बात यह है कि बच्चे बहुत सारे लोग लद्दाख जाने का बड़ा एस्पायर करते हैं। मेरे को लगता है कि मतलब बहुत सारे फ्रेंड्स मेरे भी लद्दाख घूम के आए हैं एंड जब वो पिक्चर्स पोस्ट करते हैं कभी कभी थोड़ा सा हम्म, बुरा तो लगता है, दिल से बुरा लगता है भाई, क्योंकि अपन लद्दाख मतलब जा ही नहीं पा रहे हैं कि नहीं। अच्छा खैर तुम लोग के साथ लद्दाख चल रहा हूँ, इस बार वर्चुअली चल रहे हैं, लेकिन वर्चुअल घूमने में भी आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है। चलिए तो क्या करते हैं हम लोग, स्टार्ट करें। चलो let's get started. So Ladakh एक कोल्ड डेजर्ट है जो आपका हिमालयन रीजन में पड़ता है। आप देख सकते हैं बच्चे जम्मू कश्मीर के साइड वाला जो है, अभी दो टेरिटरीज हैं, एक अपनी लद्दाख है और आपकी जे एंड के है, ठीक है। तो दोनों अलग अलग हैं अपनी। लद्दाख रीजन आप देख सकते हो भारत के नॉर्थ पार्ट में पड़ता है और हिमालयन रेंजेस को कवर करता हुआ हिमालयन रेंजेस का एक हिस्सा भी है ये, ठीक है। That lies in the great Himalayas east side of Jammu and Kashmir. तो जम्मू एंड कश्मीर के ईस्टर्न साइड अगर आप जाएंगे तो आपको लद्दाख मिल जाएगा। जो काराकोरम माउंटेन रेंज है वो इसके नॉर्थ में है। लद्दाख के नॉर्थ में आप जाएंगे तो आपको काराकोरम माउंटेन रेंज मिलेगी और जांस्कार माउंटेन रेंजेस जो हैं वो इसके साउथ में मिलेंगी। तो अगर आप इसके नॉर्थ में जाएंगे तो आपको काराकोरम मिलेगी और साउथ में जाएंगे तो आपको जांस्कार माउंटेन रेंजेस मिलेंगे, यानी जांस्कार के पहाड़ मिलेंगे, ठीक है। तो भाई हिमालय जो है ना बेटा वो group of several mountain ranges है। जब हिमालय की हम बात करते हैं ना, हिमालय का मतलब एक पहाड़ नहीं है, एक पहाड़ एक माउंटेन पीक नहीं है बेटा, है ना। माउंटेन पीक मतलब आप मान लीजिए कि होता क्या है, कैसे system, Himalaya is a mountain system, यानी इसके अंदर बहुत अलग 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 नाम के पहाड़ हैं, उनकी ग्रुप ऑफ पहाड़ियां हैं, ठीक है। वो सारा कुछ मिला के आपका हिमालय फॉर्म होता है। Himalaya is not one single mountain और नॉट वन सिंगल पीक, ठीक है। तो Himalaya is composed of lots and lots of mountains and lots and lots of peaks. तो ये हिमालयाज है, ठीक है। तो जांस्कार माउंटेन रेंज है, जांस्कार पड़ती है लद्दाख के साउथ में और काराकोरम पड़ती है लद्दाख के नॉर्थर्न हिस्से में, ठीक है। अब बहुत सारी रिवर्स जो हैं बच्चे यहाँ पे बहुत ब्यूटीफुल सीनरीज क्रिएट करती हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है जो आपको यहाँ पे दिखेगी वो है आपकी इंदस नदी, ठीक है, वो है आपकी इंदस नदी। तो इंदस रिवर जो है आपकी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है इन दिस लद्दाख वाला रीजन। बहुत सारे ग्लेशियर्स भी आपको लद्दाख में मिलेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल गांगरी ग्लेशियर। तो ग्लेशियर्स क्या होते हैं बच्चे, फ्रोजन रॉक्स होते हैं, आइस के आप कह लीजिए बड़े बड़े टुकड़े होते हैं, जब मेल्ट करते हैं तो उससे बच्चों रिवर्स में पानी आता है, लेक्स में पानी आता है, ठीक है। तो those are called as glaciers. तो आपको बहुत सारे बड़े बड़े ग्लेशियर्स देखने को मिलेंगे इन द लद्दाख रीजन। चले तो ये इसको बड़े मैप पे मैं आपको दिखा दूं तो कुछ इस तरीके से देखिए, तो है ना, जम्मू एंड कश्मीर के अगर आप ईस्ट में जाएंगे, ठीक है, तो आपको मिलेगा लद्दाख का रीजन, ये पूरा लद्दाख रीजन है आपका। इसके नॉर्थ में जाएंगे तो आपको मिलेगा काराकोरम रेंज और इसके साउथ में जाएंगे तो आपको मिलेगा जांस्कर पहाड़ी, ठीक है। और ऐसी बहुत सारी इंडस की ट्राइब्यूटरीज बहती हैं, जैसे शायोक है, नुब्रा है। तो बच्चे इंदस नदी की अलग अलग पार्ट्स हैं, इंदस नदी की अलग अलग ट्राइब्यूटरीज हैं। तो इंदस नदी सबसे मेन नदी है जो इस पूरे रीजन से फ्लो करती है, इस पूरे रीजन से बहती है, ठीक है।
चलिए और बात करते हैं, थोड़ा सा लद्दाख घूमते हैं, लद्दाख घूम ही रहे हैं। अब लद्दाख में जो ऑल्टीट्यूड है बच्चे वो काफी वेरी करता है। ऑल्टीट्यूड का मतलब जो हाइट है पहाड़ों की वो काफी ज्यादा डिफर करती है। फॉर एग्जाम्पल 3000 मीटर की हाइट है कारगिल में। कारगिल अगर आप जाएँगे तो वहां पे 3000 मीटर तक के आपको ऊंचे पहाड़ मिलेंगे, ठीक है। 3000 मीटर समझ रहे हो कितना हो गया भाई, 3000 मीटर को ऐसे देखो कितना ऊंचे पहाड़ हो गए। और करीब 8000 मीटर तक के पहाड़ मिलेंगे जब आप काराकोरम रेंजेस को टच करेंगे। तो आप सोच सकते हो कितने बड़े पहाड़ होंगे भाई, बहुत बड़े पहाड़। तो अगर आप कारगिल वाले एरिया में जाएँगे तो करीब 3000 मीटर ऊंचे तक पहाड़ मिलेंगे, और जब आप काराकोरम वाले रेंज में जाएँगे तो आपको करीब 8000 मीटर तक आपको यहाँ पे पहाड़ियां मिलेंगी। अब इसका इतना हाई ऑल्टीट्यूड है, इस वजह से कभी आपने एक बहुत नॉर्मल सा ज्योग्राफिकल कंसेप्ट पे ध्यान दिया हो तो आप जितना ऊंचे जाते हैं बच्चों उतना टेम्परेचर रिड्यूस होता है, ठीक है। और जब आप 3000 मीटर 8000 मीटर के एलिवेशन पे जाएँगे तो वहां पे टेम्परेचर बहुत डाउन हो जाएगा, एटमॉस्फेयर थिन हो जाएगा, है ना, एयर काफी थिन हो जाएगी वहां पे। यानी आप मान के चलो कि इतनी हाइट पे होने के बाद भी आपको ठंड भी लगेगी और आपको गर्मी भी बहुत चुभेगी। गर्मी इसलिए चुभेगी क्योंकि जो सनलाइट, सन की जो रेज है ना, सूरज की जो किरणें हैं, उसकी इंटेंसिटी बहुत हाई होगी। एक होता है सिर्फ गर्मी पड़ना, सूरज की किरणें पड़ना, नहीं। कभी कभी आप देखो जो मई जून की धूप होती है उसमें इंटेंसिटी कितनी हाई होती है। आप विंटर्स की धूप की बात करो, मई जून की बात करो, दोनों में बहुत डिफरेंस है। विंटर्स की धूप आपको लगेगी बट आपको चुभेगी नहीं, है ना, आपको बहुत ज्यादा हर्ट नहीं करेगी। बट अगर आप बात करो समर्स की, यार वो आपको बहुत ज्यादा लगेगी, उसकी इंटेंसिटी हाई है। तो सेम अगर आप लद्दाख में जाओगे तो धूप का इंटेंसिटी है ना बच्चे, वो बहुत हाई है। तो अगर आप बैठे हो कहीं पे, मान लो ऐसा है कि आपकी बॉडी जो है वो धूप में है और आपको, अ, पैर जो है वो आपके शेड में है, तो आपको फ्रॉस्ट बाइट भी हो सकता है और हीट स्ट्रोक भी पड़ सकता है सेम टाइम पे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी लद्दाख घूमने जा रहे हैं तो प्लीज धूप और ठंड दोनों का ख्याल रखिएगा। ये मत सोच लेना कि धूप आ रही है तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, नहीं बेटा, धूप की इंटेंसिटी बहुत हाई है, आपको बहुत जल्दी आप मतलब आप सनस्क्रीन वगैरह बढ़िया कैरी करके जाइए वहां पे, ठीक है, मतलब आपको बर्न आउट भी कर सकती है। तो इसलिए बहुत जरूरी है जब भी जाइए घूमने केयरफुली जाइए, कंडीशंस का ध्यान रखिए क्योंकि बहुत हार्श वेदर कंडीशंस है, ठीक है, मतलब बहुत फ्रेंडली वेदर कंडीशंस नहीं है, it's very harsh weather condition, right. So जो क्लाइमेट है that is mostly cold and dry. अब एयर इतनी थिन है कि जो हीट है सन की that can be felt very intensely. तो आप कह सकते हैं यहाँ पे इंटेंस हीट आपको देखने को मिलती है, right, that is intense heat of the sun. The day temperatures are just above zero और नाइट टेम्परेचर्स करीब माइनस थर्टी माइनस ट्वेंटी जा सकते हैं। मतलब डे का मान के चलिए करीब जीरो से दस डिग्री के बीच में होगा, दस भी ज्यादा है, दस से कम ही रहता है। और नाइट का टेम्परेचर आप मान के चलो भाई करीब माइनस तीस से माइनस चालीस जा सकता है, माइनस थर्टी से माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक आपको टेम्परेचर देखने को मिल सकता है। आप सोच सकते हो कि कितना ज्यादा फ्रीजिंग, कितना ज्यादा ठंड रहता होगा। Now if you talk about Ladakh lies in the rain shadow of the Himalayas. Rain shadow का मतलब क्या होता है समझिएगा इस चीज को। ये हमारी हिमालय की पहाड़ियां हैं, ठीक है। अब क्या है बेटा कि जब मॉइस्चर कैरिंग विंड्स, यानी ऐसी विंड्स जिनमें कैपेसिटी है, जो गीली है, थोड़ी सी मॉइस्चर है, मतलब जिनमें नमी है, अब वही विंड्स आपकी बच्चे बारिश ला सकती हैं, ठीक है। उनके पास ये ताकत है कि वो बारिश वगैरह ला सकती है, क्योंकि moisture carrying winds cloud formation में हेल्प करती हैं। बहुत सिंपल सी बात है, क्लाउड को मूव करने में हेल्प करती हैं, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये मॉइस्चर कैरिंग विंड्स एकदम सिंपल शुद्ध भाषा में समझ गए कि ऐसी हवाएं जिनमें बारिश करवाने की कैपेसिटी है, पोटेंशियल है, ठीक है वह, ठीक है बच्चा। चलिए अब क्या होता है बेटा, जब ऐसी पहाड़ियां हिमालय से टकराती हैं, अब हिमालय की हाइट बहुत बड़ी है, हिमालय आपका बहुत ऊंचा है, है ना, तो जब ऐसी हवाएं हिमालय से टकराती हैं तो हिमालय के बीच में बैरियर बन के खड़ा हो गया। अब मैं क्या करूं कि अगर मैं फॉर एग्जांपल, मेरे पास बॉल तो है नहीं, नहीं तो तुम्हें फेंक के दिखाता, ठीक है, कोई भी ऐसी चीज, अब ये पेन तो नहीं फेंक सकता, मान के चलो मेरे सामने अगर एक वॉल है, अगर मैं पेन को ऐसा फेंकूंगा तो पेन क्या होगा, रिफ्लेक्ट बैक करके इसी साइड गिरेगा। बहुत नॉर्मल सी बात है, अगर मैं पेन को ऐसा वॉल पे फेंकूं तो पेन क्या होगा, रिफ्लेक्ट करेगा और इसी साइड पे गिरेगा, पेन उस साइड पार करके नहीं जाएगा, क्योंकि वॉल जो है बीच में एक बैरियर है, एक एकदम रुकावट बन के खड़ा है, ठीक है। तो ऐसे भैया हमारे हिमालय का पहाड़ है जो इन हवाओं के बीच में रुकावट बन के खड़ा है। तो जब ये हवाएं बच्चे टकराती हैं आपके हिमालय से, तो इसर, इसी साइड पे ये फॉल कर जाती हैं। तो इस साइड पे जो फॉल करेंगी तो जो भी हिस्सा इस साइड पे, जो भी सिटी, जो भी शहर, जो भी स्टेट इस पार्ट में आता है, वहां पे अच्छी खासी बारिश होगी। लेकिन जो इस वाले पार्ट में आता है ना बच्चों, वहां पे बारिश नहीं हो पाएगी, क्योंकि वहां पे विंड्स आपकी नहीं पहुंच पा रही, ठीक है। तो इस वाले पार्ट को हम कहते हैं विंडवर्ड साइड, इस वाले पार्ट को हम कहते हैं विंडवर्ड साइड, और इस वाले पार्ट को हम कहते हैं लीवर्ड साइड, या फिर दूसरी भाषा में कहें तो रेन शैडो एरिया, दूसरी भाषा में कहें तो रेन शैडो एरिया। तो बेसिकली जो लद्दाख का लोकेशन है अनफॉर्चुनेटली ऐसे साइड पे है जहां पे ये मॉइस्चर वाली विंड्स नहीं पहुंच पाती, एंड हेंस ये एरिया कंपैरेटिवली ड्राई यानी कि सूखा रहता है, ठीक है। चलिए, due to which it receives little rainfall as low as 10 centimetre every year. तो मतलब मान के चलिए यहाँ पे जो रेनफॉल है पूरे साल में करीब 10 सेंटीमीटर रेनफॉल या उससे कम होती है। एज ए रिजल्ट यहाँ पे बर्निंग हॉट सनलाइट है, मतलब खतरनाक गर्मी, आपको इंटेंसिटी ऑफ हीट बहुत ज्यादा है और उतने ही ठंडे टेम्परेचर्स हैं। तो इसीलिए जब भी कभी लद्दाख घूमने जाइएगा तो प्रॉपर प्रोटेक्शन लेके जाइएगा, अपने आप को प्रोटेक्ट करिएगा दोनों हीट और कोल्ड से। नाउ सिंस यहाँ पे एरिडिटी हार्ड है, एरिडिटी मतलब ड्राई एरिया है, ठीक है, the area is pretty much dry. As a result जो वेजिटेशन है वो काफी लेस है, यानी वेजिटेशन लेस, स्पार्स का मतलब काफी लेस, बहुत कम वेजिटेशन है। थोड़ी थोड़ी ग्रासेस आपको मिल जाएंगे, छोटे छोटे प्लांट्स मिल जाएंगे, श्रब्स मिल जाएंगे, ठीक है, फॉर एनिमल्स टू ग्रेस।
बाकी आपको बच्चे विलोज यानी कि विलो मतलब एक तरीके का पेड़ होता है, ठीक है, it's a kind of tree जिसकी लकड़ी से क्रिकेटिंग बैट्स बनते हैं। आपको पता हो कि विलोज जो है बच्चे एक तरीके से पेड़ हैं, श्रब्स हैं, जिनकी लकड़ी का यूज करके ना बहुत जबरदस्त वाले क्रिकेटिंग बैट्स बनाए जाते हैं, ठीक है। फ्रूट ट्रीज आपको पॉपुलर के पेड़ मिल जाएंगे, ठीक है। समर्स में आपको फ्रूट ट्रीज मिल जाएंगे, जैसे एप्पल्स हो गए, एप्रिकॉट्स हो गए, एक ड्राई फ्रूट होता है, एप्रिकॉट बहुत टेस्टी होता है, कभी खाना, वॉलनट्स हो गए, ठीक है, इसके पेड़ बच्चों काफी आपको मिल जाएंगे। तो these are something really good ones, tasty वाले चीजें हैं ये तो। बहुत सारी स्पीशी मिल जाएंगी आपको बर्ड्स की, जैसे रॉबिन्स हो गए, रेड स्टार्ट हो गए, टिबेटन स्नोकॉक हो गया, रेवन हो गया। रेवन क्या होती है बच्चों? रेवन दिखता कौए जैसा है बट कौआ नहीं होता, ठीक है, ब्लैक कलर का होता है, काला कौआ जैसा दिखता है बट काला नहीं होता, that's a special bird, raven कहते हैं उसको हम। कूफो मिल जाएगा। तो इस तरीके के जानवर और बर्ड्स जो है ना बेटा काफी कॉमन है, ठीक है। इनमें से कुछ ऐसी बर्ड्स हैं जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं, यानी जब ठंड होती है तो बहुत किसी लो एरिया में चली जाती हैं जहां पे कंपैरेटिवली टेम्परेचर बेटर होगा। Now animals of Ladakh are wild goats आपको मिलेंगे, वाइल्ड शीप मिलेगी, याक बहुत फेमस है, और कुछ स्पेशल तरीके के कुत्ते मिलेंगे। कुत्ते मतलब जो वहाँ के वाइल्ड डॉग्स होते हैं, एकदम बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़ी कुत्ते, कभी देखिएगा बहुत खतरनाक दिखते हैं भाई। पहाड़ी कुत्ते इतने फरी होते हैं, इतना सारा फर होता है ना, वो फर नेचुरल, मतलब नेचर ने ऐसा बनाया है उनको कि आप देख सकते हो क्या खूबसूरत आर्किटेक्ट है नेचर है ना, इतना फर है ना उनके ऊपर कि उनको ठंड और सब चीजों से बचाने के लिए उनको बनाया गया है। तो that is the beauty of nature, right. चलिए आगे बात करूं बच्चों, एनिमल्स को यहाँ पे पालते हैं लोग मिल्क के लिए, उनके मीट के लिए, उनके स्किन के लिए। याक मिल्क से भैया चीज बनता है, बटर बनता है, चाय बनती है याक मिल्क की। तो अगर आप कभी जाएंगे यहाँ घूमने के लिए तो आपको याक मिल्क की बहुत सारे सामान वहां पे लद्दाख में मिलेगा। याक मिल्क का जो टी है, चाय है, वो बड़ा फेमस है भाई। The hair of the sheep and goat, जो गोट का जो बाल है, जो गोट का बच्चा हेयर है, उससे काफी सारा वुलन कपड़े बनते हैं ना, जो कि आपको ठंड में जो है बहुत बचाते हैं। याक वूल के जैकेट्स बनते हैं, याक का जो वो होता है ना हेयर होता है, उस याक वूल के जैकेट्स बनते हैं, बहुत गर्म होते हैं। याक पता है आपको बच्चे माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक सर्वाइव कर सकता है, माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस में भी याक सर्वाइव करता है। तो कैन यू इमेजिन, मतलब याक वूल जो है ना काफी एक्सपेंसिव भी है और उससे काफी सारे प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं। So that is how the people live here, right. Now अब यहाँ पे लद्दाख में जो लोग हैं, या तो वो आपके मुसलमान हैं, या तो मुस्लिम्स हैं बच्चों, या फिर वो लोग बुद्धिस्ट हैं। आपको बुद्धिस्ट काफी मिलेंगे, बहुत सारी बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज हैं बच्चे लद्दाख में, ठीक है। बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज मतलब जहां पे प्रेयर करते हैं बुद्धिस्ट लोग, बहुत लोग जा करके, तो ऐसी बहुत सारी मोनास्ट्रीज आपको यहाँ पे लद्दाख में देखने को मिल जाएंगी। और इनके ट्रेडिशनल गोम्फास, गोम्फास मतलब स्ट्रक्चर्स होते हैं आर्किटेक्चर, मैं अभी आपको दिखाता हूँ पिक्चर के थ्रू, है ना। कुछ फेमस मोनास्ट्रीज हैं यहाँ पे, जैसे हेमिस है, थिकसे मोनास्ट्री है, शे है, लामायुरु है, तो ऐसे बहुत सारे मोनास्ट्रीज, बुद्धिस्ट प्रेइंग सेंटर्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो बुद्धिस्ट कल्चर जो है वो काफी प्रेवलेंट है। तो बच्चे ये होते हैं गोम्फास, इनको हम गोम्फास कहते हैं, ठीक है। तो एक तरीके का बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर है। तो बुद्धिस्ट मोनास्ट्री के अंदर आपको एक गोम्फास देखने को मिल जाएंगे, कुछ ऐसे देख सकते हो आप, राइट। एक तरीके का बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर है ये। और थिकसे मोनास्ट्री है ये, ठीक है, दिस इज थिकसे, तो थिकसे मोनास्ट्री का ये पिक्चर है।
एंड काफी फेमस है, तो कभी लद्दाख घूमने जाइएगा तो इन बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज को जरूर घूम के आइएगा, बहुत खूबसूरत है बच्चों, बहुत सुंदर है। चलिए आगे बात करूं बच्चों, समर सीजन में जब समर्स होते हैं, जब गर्मियां पड़ती हैं, यानी थोड़ा टेम्परेचर बेटर होता है, तो वहां पे लोग थोड़ा कल्टीवेशन करते हैं, जैसे बार्ले हो गया, जौ हो गया आपका, आलू हो गए, पटेटोज हो गए, इसके अलावा मटर हो गई, बीन्स हो गई, टर्निप जिसको आप शलगम कहते हो बच्चे, ये हो गया। तो ये सारी चीजें भाई जो है आपका लोग ग्रो करते हैं। विंटर मंथ्स इतने हार्श होते हैं कि लोग अपने आप को जनरली फेस्टिवल्स वगैरह मनाने के लिए ये लोग यूटिलाइज करते हैं उन मंथ्स को। तो भाई समर में फार्मिंग होती है, समर में आपकी मेजर फार्मिंग जो होती है, मेजर एग्रीकल्चर जो होता है वो आपका समर सीजन में होता है। और विंटर्स के अंदर आपने बहुत सारे फेस्टिवल्स होते हैं भाई टिबेटन कल्चर के, जो वहां पे आपको देखने को मिलेंगे, right. So women they work not only the house and fields but also manage small business and shops. तो विमेन यहाँ पे काफी एक्टिव हैं, ठीक है, खेतों में काम करती हैं, खेतों के साथ साथ बच्चे बहुत सारे छोटे मोटे दुकान भी ये लोग चलाती हैं, उससे अपना घर चलता है इनका एकदम बढ़िया से। तो that is how it is. Leh जो है भाई कि लद्दाख का कैपिटल है, लद्दाख का कैपिटल लिख लेते हैं, लद्दाख का कैपिटल दैट इज लेह, ठीक है। तो लेह जो है भाई लद्दाख का कैपिटल है, that's the capital of Ladakh. It's very well connected by both road and air. अब जो नेशनल हाईवे आपका जाता है ना बच्चों, the national highway one A, N H one A, ये आपको लेह से कश्मीर को कनेक्ट करता है थ्रू जोजिला पास। तो जोजिला पास के थ्रू लेह और कश्मीर को कनेक्ट करने वाला आपका नेशनल हाईवे कौन सा है, दैट इज वन ए। तो that connects from Leh to Kashmir. तो आपका लेह टू कश्मीर, कश्मीर से लेह जाना है तो आप आराम से जो है भाई जोजिला पास को क्रॉस करते हुए इस हाईवे के थ्रू जा सकते हैं, या फिर, अ, कश्मीर से वापस ले आना है, लेह टू कश्मीर जाना है, दोनों के लिए भाई ये हाईवे आपका बहुत काम आएगा, राइट। चलिए, टूरिज्म जो है बच्चे एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है। अगर मेजर एक्टिविटी की बात करूं तो tourism is a very important one. Okay, so tourism एक बहुत मेजर एक्टिविटी है बच्चों। आप जा सकते हैं ट्रैकिंग करने, जो प्यारे घास वाले एरियाज हैं, मेडोज हैं, वहां पे ग्लेशियर्स देखने, है ना, बहुत सारे अमेजिंग से सेरेमनीज होते हैं, फेस्टिवल्स होते हैं बच्चों, उन सबको विटनेस करने जा सकते हैं। तो यहाँ पे भी धीरे धीरे जो लोगों की जिंदगी है वो बच्चों काफी चेंज हो रही है gradually due to modernisation. But जो लोग हैं लद्दाख के, उन्होंने बहुत सदियों से एक तरीके से आप समझ सकते हो कि नेचर के साथ मिलजुल करके, नेचर के साथ एकदम सद्भावना के साथ इन हार्मनी जो है वो रहना सीख लिया है, और यही खूबसूरती है लद्दाख और लद्दाख के कल्चर की। अब यहाँ पे बच्चों बहुत सारी चीजों की स्कैर्सिटी, लाइक पीने के लिए पानी हो गया, फ्यूल हो गया, ये सब चीजें इतना इजीली अवेलेबल नहीं है। तो हालांकि ये लोग क्या करते हैं बच्चे, एक चीज का बहुत ध्यान रखते हैं कि किसी भी सामान को वेस्ट ना किया जाए, डिस्कार्ड ना किया जाए, बिकॉज छोटी छोटी चीजें भी बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है लद्दाख के अंदर। Those who have the scarcity they know the value of it. हमारे पास जब चीजें बहुत ज्यादा क्वांटिटी में होती हैं हम उसको डिसरिस्पेक्ट करते हैं, उसका एकदम प्रॉपर तरीके से यूजेज नहीं करते। बट इन लोगों को पता है कि यार कितना महत्व है, चाहे वो पानी हो, चाहे वो बेसिक रिसोर्सेज हो, हर एक चीज का। तो हर एक चीज को बच्चे नेचर के साथ हार्मनी में मिलजुल करके रहते हैं लोग, बढ़िया तरीके से, बहुत मिलनसार लोग हैं। इनका कल्चर बच्चे, इनका festivities, everything is so beautiful. But नालायक कौन है? हमारे जैसे टूरिस्ट। जब जाते हैं लद्दाख में तो गंदगी करके आते हैं, बिकॉज हमको फर्क नहीं पड़ता नेचर से, और ये अपने आप में बहुत बड़ी सच्चाई है। तो बहुत जरूरी है कि जब आप लद्दाख जाएं, चाहे कभी भी जाएं, अभी तो मेरे साथ घूम के आए गए, हम लोग ने बहुत अच्छे से घूमा लद्दाख को, तो जब कभी भी लद्दाख जाएं या कहीं भी किसी भी टूरिस्ट प्लेस पे घूमने जाएं तो एक चीज जरूर समझें, एक चीज को जरूर ध्यान में रखें, किसी भी कूड़े को करने से पहले, किसी भी कचरा फैलाने से पहले, कुछ भी ऐसा करने से पहले जो जगह की सुंदरता को खराब करता हो, कि आपके घर में अगर सेम चीज कोई करके जाता तो आपको कैसा फील होता। दिक्कत इस बात की आती, कई भी आप, मैंने कई बार देखा, once I was like on, I think I was on the Mall Road of Shimla, और शिमला का मॉल रोड बड़ा खूबसूरत बनाया, बड़ा नीट एंड क्लीन बना हुआ है, but people there, those who came for you know visiting Shimla, tourism tourist जिनको आप कहते हो, एक हमारे अंकल जी थे, उन्होंने आइसक्रीम खाई, आइसक्रीम लिया और आइसक्रीम के साथ वो भैया ने टिश्यू दिया, बट अंकल ने आइसक्रीम तो खा ली, बट टिश्यू को ऐसा हवा में लिया और मस्त फेंक दिया रोड पे। डस्टबिन शायद कुछ दो तीन सौ मीटर आगे था, तो शायद वहां पे भी डाला जा सकता था, लेकिन दिक्कत यह है कि 300 मीटर उस टिश्यू को लेके चलेगा कौन। प्रॉब्लम इस बात में नहीं है हम आइसक्रीम लेके चल सकते हैं 300 मीटर तक, हम चलेंगे, खाते खाते आगे बढ़ेंगे, लेकिन टिश्यू कैरी करना एक प्रॉब्लम है। Tissue is a very simple, बहुत लाइट वेटेड चीज है। It's all about the mindset यार, है ना। और माइंडसेट अभी बदलेंगे यार तभी चीजें चेंज होगी। हमारे मोदी जी भी कहते हैं भाई कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं भाई स्वच्छ भारत बनाएंगे, बट स्वच्छ भारत बनता है स्वच्छ सोच के साथ, स्वच्छ विचार के साथ। लोगों को, हम सबको एक छोटा सा एफर्ट करना चाहिए। And since it's all about the places, ये आप चाहे कहीं पे भी हो बच्चे, बहुत छोटा सा एफर्ट लगता है चीजों को अपने पास रखने में, डस्टबिन्स आते हैं उनमें थ्रो करने में, और चाहे अपने घर की बात क्यों ना हो, है ना। कई बार ऐसा हम लोग करते हैं कि घर में ही खाया चिप्स का पैकेट फेंक दिया, अब मम्मी आ रही है उसको उठा के डाल रही है, ठीक है। कई बार मम्मी तुमको पिटाई भी दे देती कॉम्प्लीमेंट्री, लेकिन तब भी तुम नहीं सुनते हो। कई बार ऐसा होता है और सबके साथ होता है, राइट। मैंने भी किया होगा, आपने भी किया, हम सब करते हैं, but it's all about a change. कभी भी जब चेंज हम करना चाहते हैं चीजों को, कभी भी देर नहीं होती, तो हम रिस्पॉन्सिबल बन सकते हैं। हमें बाकी को नहीं पता, बट एटलीस्ट अपने पार्ट पे जितना हम कर सकते हैं उतना शायद हम कर सकते हैं ना। चाहे वो बॉटल हो, पानी की बॉटल को हमें नचा के फेंकने में बहुत मजा आता है, है ना। तो ये सारी चीजें, छोटी छोटी चीजें हैं बच्चे कहीं ना कहीं हम अवॉइड कर सकते हैं, because we are good people, isn't it? Good people in the terms कि हम शायद एजुकेटेड हैं, है ना, शिक्षित लोग हैं। शिक्षित लोग प्रमाण देते हैं अपनी शिष्टता का। कहने का मतलब है the ones who are educated they will always justify their education.
तो आपके पापा को मम्मी को भी तो लगना चाहिए कि यार बच्चे के अंदर सिर्फ नंबर ही नहीं है बट वैल्यूज भी ओपी लेवल की हैं, है कि नहीं? तो सारी चीजों के साथ आज की ट्रिप को हम करते हैं एंड, और मेरी मुलाकात होगी, लेकिन उससे पहले मेरे पास कुछ बहुत अमेजिंग फैक्ट्स आपको बताने के लिए। क्या आपको ये पता है कि लद्दाख दो शब्दों से बना है, ल मीन्स अ माउंटेन पास और द का मीनिंग होता है एक देश, एक कंट्री, राइट। द्रास बच्चे लद्दाख के अंदर एक जगह है जो कि बहुत ठंडी है और आप मान सकते हो कि it's like one of the coldest inhabited, मतलब दुनिया की सबसे ठंडी जगहों में से एक है जहां पे लोग रहते हैं, राइट। मनाली लेह जो हाईवे है वो चार माउंटेन पासेस को क्रॉस करता है। रोहतांग ला बहुत फेमस है, बहुत फेमस टूरिस्ट स्पॉट है रोहतांग पास, उसके लिए स्पेशल परमिशन चाहिए होती है, बट बहुत खूबसूरत है, वर्थ विजिटिंग इन लाइफ है। रोहतांग ला, बारालाचा ला, लंगलाचा ला और तंगला, ठीक है, तंगलंगला। तो बच्चे ला का मीनिंग है तिब्बतन भाषा में माउंटेन पास, यानी दो माउंटेन्स के बीच में, दो पहाड़ों के बीच में बना हुआ रास्ता एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, उसको हम तिब्बतन भाषा में ला बोलते हैं, दैट इज एल ए ला, ठीक है, that means a pass, mountain pass, right. और ये हाईवे आपका ओपन होता है बच्चे जुलाई से सितंबर के बीच में, जब बर्फ नहीं पड़ती। तो मनाली लेह हाईवे कभी जाइएगा, घूम के आइएगा, इसके थ्रू भी चार पासेस मिलेंगे आपको, रोहतांगला, बारालाचा, लोंगलाचा और तांगलंगला, राइट। तो जुलाई से सितंबर के बीच ही जाना, नहीं तो स्नो मिल जाएगी, नहीं जा पाओगे। लद्दाख को आप खापाचान भी कहते हैं। खापाचान का मतलब होता है बर्फ की जगह, बर्फ की जमीन, यानी स्नोलैंड। चीरू या फिर जो टिबेटन एंटेलोप है, एक एंडेंजर्ड स्पीशी हो चुका है। क्यों हो चुका है? बिकॉज उसके, उसको एक जो ऊल होता है ना, उसका जो हेयर होता है वो काफी बढ़िया बिकता है मार्केट में, जिसको हम शातूश कहते हैं, बिल्कुल बहुत लाइट होता है, बहुत गर्म होता है, तो उसके हेयर से काफी चीजें बनती हैं, जिसके चलते इसको बहुत ज्यादा नंबर में मार दिया गया है, and that is still not correct thing, ठीक है। फाइनेस्ट क्रिकेट बैट्स, जो बेस्ट ऑफ द बैट्स मिलते हैं ना आपको बच्चे, विलो पेड़ होता है उसकी लकड़ी से बनाए जाते हैं। तो ये कुछ खूबसूरत सी अमेजिंग से फैक्ट्स थे अबाउट लद्दाख। आपको कैसा लगा मुझे जरूर से बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। तो इन मजेदार बातों के साथ और एक मजेदार ट्रिप के साथ, एक हैप्पी मेमोरीज के साथ हम लोग एंड करते हैं हमारा आज का लद्दाख और सहारा ट्रिप। मेरी मुलाकात होगी आपसे एक और ऐसे खूबसूरत से अंदाज में, यानी खूबसूरत सी एक प्यारी सी जर्नी में। तो बाबू मोशाय एक बार दोबारा से ओपी ओपी हो जाए भाई, यानी कहने का मतलब है बच्चे आप सारे अमेजिंग हो और इसी तरीके से अमेजिंगली पढ़ाई करते रहिए। मैं मिलूंगा आपसे एक अगली, एक नए सफर में, एक अगली कहानी में। तब तक के लिए मुझे दो इजाजत। Stay tuned with PW, bye bye.